गणेशोत्सव के बाद युवाओं को जिस उत्सव का इंतजार रहता है वह 7 अक्टूबर से देवी आराधना के साथ शुरू होने जा रहा है। इसी उत्सव के पहले दिन से गरबा, डांडिया, रास की धमाल शुरू हो जाती है, जिसमें युवा सहित बच्चे विशेष पारंपरिक पोशाक में गरबा नृत्य कर जमकर मस्ती करते हैं। लेकिन पिछली बार की तरह इस बार भी कोरोना ने उत्सव पर पानी फेर दिया है, जिसके चलते न डांडिया की खनक सुनने मिलेगी और न ही डीजे की धुन पर थिरकने का मौका मिलेगा।
हर वर्ष महीना भर पहले से ही रास प्रेमियों के लिए गरबे के आयोजन की जगह जगह तैयारियां शुरू हो जाया करती थी, परंतु इस बार हर त्योहार की तरह ही नवरात्र के उत्सव पर कोरोना भारी पड़ रहा है। शहर में कोरोना के मामले कम जरूर हो गए हैं, लेकिन सरकार द्वारा तीसरी लहर की संभावना को देखते हुए आयोजनों की अनुमति नहीं दी गई। रास प्रेमियों के प्रैक्टिस के लिए 20 से 25 दिन पहले ही शहर में विविध सभागृहों में वर्कशॉप का आयोजन किया जाता था। कोरोना के कारण 9 दिन में होने वाले करोड़ों के कारोबार भी संकट छा गया है। मार्केट में मिलने वाली घूंघर, कोड़ी के साथ ही चुनड़ी, गोटे व बैरिंग सहित चकमक डांडियों के साथ केडिया गुजराती लहंगे व ब्लैक मेटल व कोड़ी से बनी ज्वेलरी का मार्केट भी महीने भर पहले से चमक जाता था। इन्हें खरीदने के लिए बाजार में अच्छी भीड़ भी रहती है, परंतु इस बार सरकार की गाइडलाइन के चलते डांडियों और पारंपरिक पोशाकों से सजने वाले बाजार की जगमगाहट ही गायब हो गई है। 600 से 2000 रुपए तक की रेंज में ड्रेस भी खास गुजरात से मंगाई जाती थी। व्यापारियों के अनुसार 9 दिन तक युवाओं में अलग-अलग ड्रेसों की मांग रहती है। युवतियों में सिप व सिक्के के रानी हार, पासे के मांग टीके व झुमके इत्यादि की मांग रहती है।